चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज आपके लिए फिर से एक वीडियो बना रहा हूं। तो आप इस वीडियो के क्वेश्चन पढ़ करके अपनी लाइफ में सफल हो सकते हैं और नौकरी पा सकते हैं। तो आप हमारे वीडियो को देखिए, समझिए क्वेश्चन, और जिस क्वेश्चन में दिक्कत हो, समझ में ना आए तो आप कमेंट्स करके बता सकते हैं। और यदि आपको अंत में वीडियो अच्छा लगे तो आप हमारे चैनल Fitter Fighter को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन जो है, प्राचीन काल से किस वेल्डिंग का प्रयोग होता आ रहा है जो 1500 साल पुराना है? तो हमें इस क्वेश्चन में आंसर लगाना है कि किस वेल्डिंग का उपयोग बहुत पहले समय से होता आ रहा है। इंग्लिश वाले कर सकते हैं, इसमें इंग्लिश में मीनिंग का 19-20 अंतर हो सकता है, तो आप मीनिंग को मैं बता देता हूँ, मिस्टेक हुआ है। इधर पे जो वेल्डिंग है, वेल्डिंग इधर लिखना चाहिए था, यहाँ वेल्डिंग नहीं लिखा हुआ है, तो मैं वेल्डिंग पढ़ता हूँ। Which welding has been used since ancient time which is history of fifteen hundred years old. तो पहले इसको आंसर आपको बताना है, कुछ समय के लिए मैं रुकूंगा, इसके बाद आप आंसर अपना टिक कर लेंगे, फिर मैं इसका आंसर बताऊंगा। पहला ऑप्शन है आर्क वेल्डिंग, दूसरा है नॉन प्रेशर वेल्डिंग, तीसरा है फोर्ज वेल्डिंग और चौथा है गैस वेल्डिंग। तो आपने अपना आंसर लगा लिया होगा। तो इसका पहला आंसर जो है आर्क वेल्डिंग है। यदि आपने आर्क वेल्डिंग आंसर लगाया है तो गलत है, क्योंकि आर्क वेल्डिंग जो है 1500 साल पुराना इतिहास नहीं है। आर्क वेल्डिंग जो होता है ये फ्यूजन वेल्डिंग होता है, ये पिघल करके वेल्डिंग करता है, तो ये आर्क वेल्डिंग नहीं होता था पहले। नॉन प्रेशर वेल्डिंग होता है, ये भी एक प्रकार का फ्यूजन वेल्डिंग ही होता है जिसमें प्रेशर नहीं लगाया जाता है, तो ये भी आंसर नहीं होगा आपने अगर ये लगा। यदि आपने इसका तीसरा आंसर, थर्ड आंसर लगाया फोर्ज वेल्डिंग, तो ये राइट आंसर होगा, क्योंकि फोर्ज वेल्डिंग में हम धातु को लाल गर्म करते हैं दोनों तरफ से, दो धातुएं जिन जिनको हमें जोड़ना है, इस धातु के इधर लाल गर्म करेंगे, इस धातु को लाल गर्म करेंगे और दोनों धातुओं को तर के ऊपर रख करके हैमर से चोट लगाते हैं, प्रेशर लगाते हैं। तो इस वेल्डिंग को हम फोर्ज वेल्डिंग कहते हैं और प्रेशर वेल्डिंग भी कहते हैं, क्योंकि वेल्डिंग प्रेशर के हिसाब से प्रेशर और नॉन प्रेशर होती हैं और फ्यूजन के हिसाब से फ्यूजन और नॉन फ्यूजन होती हैं। जो नॉन फ्यूजन होती है उसमें पिघलता नहीं है लोहा, लेकिन प्रेशर होता है, तो इसलिए हम नॉन फ्यूजन को प्रेशर वेल्डिंग कहते हैं। और जिसमें हमारा फ्यूजन होता है और जिसमें फ्यूजन नहीं होता है उसमें हम प्रेशर देते हैं। तो कहीं ना कहीं हमें यदि धातु पिघलती नहीं है तो प्रेशर से जोड़ा जाता है, और जब धातु पिघलती है तो नॉन प्रेशर, अर्थात उसमें प्रेशर लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। ये प्रेशर और नॉन प्रेशर वाले जो दो टाइप्स हैं मैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन में बताऊंगा। तो गैस वेल्डिंग होती है जो चौथे आंसर में दिया है, ये गैस वेल्डिंग भी फ्यूजन वेल्डिंग होती है जिसमें हम लोहे को पिघलाते हैं। तो इसमें हमारा थर्ड आंसर जो होगा फोर्ज वेल्डिंग, इसमें लोहे को जो है लाल गर्म करते हैं और एक एनविल पर निहाई पर रखकर उसको हैमर से ठोक ठोक करके पीट पीट कर एक दूसरे में जोड़ा जाता है, तो इसे हम फोर्ज वेल्डिंग और प्रेशर वेल्डिंग के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, धातु के आधार पर वेल्डिंग के कितने प्रकार होते हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको बता देता हूं, शायद आपको इसका मालूम ना हो। यदि आपको इसका आंसर मालूम है तो आप आंसर लगाइए इसका। पहले एक प्रकार की होती है, फिर दो प्रकार की होती है, तीन प्रकार की होती है, चार प्रकार होती है। हमें वेल्डिंग को बताना है धातु के आधार पर। तो धातु के आधार पर दोस्त इसका यदि आपने आंसर दो आंसर इसका लगाया है आपने, तो इसका आंसर दो आंसर राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि धातु के आधार पर दो प्रकार की वेल्डिंग होती है। पहली वेल्डिंग जो बताता हूँ, जैसे पहली वेल्डिंग माइल्ड स्टील को हम माइल्ड स्टील के साथ जोड़ेंगे, एक वेल्डिंग तो ये होगी, और दूसरी वेल्डिंग ये होगी माइल्ड स्टील को हम हाई कार्बन स्टील के साथ जोड़ेंगे, तो दो वेल्डिंग ऐसी होगी। तो इसके अलावा कोई दूसरा प्रकार नहीं हो सकता। एक तो सेम धातुओं का होगा और दूसरा अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट धातुओं का होगा, जैसे ये माइल्ड स्टील अलग है, हाई कार्बन स्टील अलग है। तो ये दो प्रकार हो गए, पहला हो गया सेम धातुओं का, दूसरा हो गया अलग धातुओं का। तो जो सेम धातुओं की होती है उसे हम ऑटोजीनियस वेल्डिंग कहते हैं, और जो अलग अलग धातुओं की होती है इसे हम हीट्रोजीनियस वेल्डिंग बोलते हैं। तो ये दो मैंने प्रकार बता दिए। अब इसके अलावा मैं नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बताऊंगा। देखिए इसमें वही जो मैंने पिछले दो नंबर क्वेश्चन में बताया है कि ऑटोजीनियस वेल्डिंग किसे कहते हैं, तो ऑटोजीनियस वेल्डिंग कहते हैं समान धातुओं को जोड़ने के लिए। तो इसका फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा, इसमें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अलग अलग धातुएं गलत हो जाएगा, तीसरा गलत हो जाएगा, चौथा गलत हो जाएगा। अब इस समान धातुओं को हम कैसे याद रखेंगे, तो इसकी मैं एक ट्रिक बना देता हूँ बहुत अच्छी। ऑटोजीनियस, ऑटोमेटिक वर्क, ऑटोजीनियस को बोलते हैं ऑटोमेटिक वर्क। तो जो ऑटोमेटिक काम होता है वो हमारा समान काम में होता है। जब भी हमें एक सा काम करना हो, कोई एक सी वस्तुओं का प्रोडक्शन करना हो, तो हम ऑटो कट लगा देते हैं मशीन में। जब मशीन में ऑटो कट लग जाता है तो वो सेम काम कर सकती है। यदि अलग अलग काम होंगे तो ऑटो कट नहीं लगेगा। तो समान धातुओं को जोड़ना होगा तो हम ऑटोजीनियस वेल्डिंग का उपयोग करेंगे। तो जब हम ऑटो वाला एक समान धातुओं वाला एक क्वेश्चन याद हो गया तो दूसरा क्वेश्चन अपने आप याद हो जाएगा हीट्रोजीनियस वेल्डिंग। जब ऑटोजीनियस याद हो जाएगा तो हीट्रोजीनियस तो अपने आप याद हो जाएगा। तो ये आप ध्यान रखेंगे। प्रेशर के आधार पर वेल्डिंग के कितने प्रकार होते हैं, तो अभी अभी मैंने बताया था धातु के आधार पर, अब मैं बता रहा हूँ प्रेशर के आधार पर वेल्डिंग के प्रकार। तो प्रेशर के आधार पर वेल्डिंग के दो प्रकार होते हैं। पहला सेकंड आंसर राइट आंसर हो जाएगा, पहला होगा नहीं, थर्ड होगा नहीं, चौथा होगा नहीं। प्रेशर के आधार पर वेल्डिंग के दो प्रकार होते हैं, एक होता है प्रेशर वेल्डिंग, एक होता है नॉन प्रेशर वेल्डिंग। मैंने पिछले क्वेश्चन में अभी अभी बताया था कि जो धातु पिघलती है उसे हम फ्यूजन वेल्डिंग कहते हैं, लेकिन उसमें प्रेशर नहीं दिया जाता है, तो फ्यूजन वेल्डिंग को हम नॉन प्रेशर वेल्डिंग कहते हैं। और जिसमें धातु पिघलती नहीं है उसे हम नॉन फ्यूजन कहते हैं, और नॉन फ्यूजन को हम बोलते हैं प्रेशर वेल्डिंग, क्योंकि उसमें जब हम नॉन फ्यूजन कहें करेंगे तो उसमें हमें नॉन फ्यूजन वाले को हमें क्या करना पड़ेगा, प्रेशर हमें देना पड़ेगा, क्योंकि वो प्रेशर से ही जुड़ेगी, क्योंकि उसमें पिघल तो रही नहीं है। तो इसलिए दो प्रकार के होती है, एक प्रेशर एक नॉन प्रेशर। इसके बाद हम फिफ्थ क्वेश्चन करते हैं, निम्न में प्रेशर वेल्डिंग पहचानो। इस क्वेश्चन को आपको लगाना पड़ेगा, identify the pressure welding in this option, यानी हमें प्रेशर वेल्डिंग बताना है कि प्रेशर वेल्डिंग कौन कौन सी होती है, इस ऑप्शन में कौन सी है। तो पहले नंबर पे दिया है आर्क वेल्डिंग, फिर gas welding, forge welding, TIG welding. तो आप इसको टाइमर के हिसाब से आंसर लगाइए इसका।
टाइम आउट हो गया। तो आर्क वेल्डिंग जो होती है ये नॉन प्रेशर होती है, क्योंकि इसमें लोहा पिघलता है, तो जब पिघलता है तो ये फ्यूजन वेल्डिंग है, नॉन प्रेशर है, तो प्रेशर पूछा गया इसलिए आंसर नहीं होगा। गैस वेल्डिंग, गैस वेल्डिंग भी फ्यूजन वेल्डिंग होती है और फ्यूजन वेल्डिंग रहती है तो ये नॉन प्रेशर होती है। फोर्ज वेल्डिंग जो तीसरे नंबर पे लिखा हुआ फोर्ज वेल्डिंग, ये नॉन फ्यूजन होती है, नॉन फ्यूजन होगी तो ये प्रेशर वेल्डिंग होगी। तो इसका थर्ड आंसर यदि आपने लगाया था तो थर्ड आंसर राइट आंसर हो जाएगा। टीआईजी वेल्डिंग फ्यूजन वेल्डिंग होती है, ये नॉन प्रेशर रहती है, तो इसका इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा थर्ड आंसर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताप के आधार पर वेल्डिंग का प्रकार है। तो ताप के आधार पर वेल्डिंग के कितने प्रकार होते हैं, तो आप इसका टाइमर के हिसाब से आंसर लगाइए। पहला ऑप्शन इसमें दिया गया है ताप के आधार पर रासायनिक विधि है, विद्युत विधि है, मैकेनिकल विधि है और सभी है। तो दोस्त इसने यदि आपने इसका आंसर सभी लगाया है तो बिल्कुल सही लगाया है, इसका आंसर सभी होगा, क्योंकि ताप जो रासायनिक विधि में भी ताप मिलता है, विद्युत विधि में भी ताप मिलता है, मैकेनिकल विधि में भी ताप मिलता है। अब मैंने इसका एक एक उदाहरण आपको बता देता हूँ ताकि समझ में आ जाए आपको कि रासायनिक विधि कैसी होती है। तो जो हमारी वेल्डिंग होती है गैस वेल्डिंग, इसमें हमारी सी टू एच टू और ओ टू जो रहती हैं ऑक्सीजन, ये दोनों क्रियाएं करती हैं। ऑक्सीजन का सिलेंडर रहता है, एसिटिलीन का सिलेंडर रहता है, ये दोनों जब गैसें मिलती हैं तो ताप उत्पन्न करती है, तो ये रासायनिक क्रिया से करती हैं, तो इस विधि से वेल्डिंग होती है। विद्युत विधि से मैं बता देता हूँ, आर्क वेल्डिंग जो रहती है जिसमें हम इलेक्ट्रोड के द्वारा जो वेल्डिंग करते हैं आर्क बनती है, तो उसमें भी हम ताप उत्पन्न कर सकते हैं लाइट के द्वारा। मैकेनिकल विधि में जो होती है सोल्डरिंग का हमारा कार्टिज सोल्डरिंग आयरन हो रहता है एक, जिसमें हम बटन को दबाते हैं तो फ्रिक्शन के द्वारा हमारी विद्युत उत्पन्न होती है, लेकिन नम मात्रा की करंट उत्पन्न होती है, बहुत कम मात्रा में धातु को पिघलाती है। तो ये इसका उपयोग मैकेनिकल विधि का उपयोग बहुत कम किया जाता है, लेकिन इस किया तो जाता है, तो इसलिए इसका फोर्थ आंसर राइट आंसर हो जाएगा। ये नया क्वेश्चन था इसलिए मैंने इसको पूरे तरीके से आपको समझाया है। रासायनिक विधि से वेल्डिंग का प्रकार है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना पड़ेगा। मैं टाइमर लगाता हूँ, टाइम आउट हो गया। तो इसमें रासायनिक विधि से हमें पहचानना है कि वेल्डिंग कौन सी वेल्डिंग टाइप होती है जो केमिकल प्रोसेस से होती है। अभी मैंने पिछले ही क्वेश्चन में आपको बताया था कि रासायनिक विधि से एक वेल्डिंग होती है। तो यदि आपने पहला आंसर लगाया है तो राइट आंसर है। फोर्ज वेल्डिंग लगाया, फोर्ज वेल्डिंग भी राइट आंसर है, थर्मिट वेल्डिंग भी राइट आंसर है, तो इसलिए तब सभी आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब अपन को सोच विचारी ऐसी करना है कि जैसे मैंने आपको गैस वेल्डिंग बताया था, तो गैस वेल्डिंग में तो सी टू एच टू और ओ टू रहता है, दोनों गैसें मिलकर के आग उत्पन्न करती हैं। लेकिन फोर्ज वेल्डिंग में भी रासायनिक विधि होती है, क्योंकि जो हमारा कोयला होता है, कोयला जब जलेगा, कोयला जलेगा तभी आग उत्पन्न होगी और तभी हमारा जॉब गर्म होगा। इसी प्रकार से जो फोर्ज वेल्डिंग फोर्ज वेल्डिंग है, और इसके बाद थर्मिट वेल्डिंग दिया गया है। थर्मिट वेल्डिंग में भी रासायनिक क्रिया होती है, जो हमारा आयरन पाउडर रहता है और थर्माइट होता है, जब दोनों मिलते हैं तभी हीट उत्पन्न होती है। तो इसलिए इसके रासायनिक विधि से तीनों विधियों तीनों में ताप उत्पन्न होते हैं। तो हमें थोड़ा समझना है कि इसमें ताप किस विधि से हो रहा है, तभी आपको समझ में आएगा किस तरीके से ताप उत्पन्न हो रहा है।
करंट विधि द्वारा वेल्डिंग का प्रकार है, तो ये क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ करंट विधि से, यानी कि वेल्डिंग जो according to current method, current method से जो ताप उत्पन्न होता है, तो आर्क वेल्डिंग पहले नंबर पे आर्क वेल्डिंग है, जो हमारा इलेक्ट्रोड रहता है उसमें करंट विधि से होता है, पहला आंसर राइट आंसर है। रेजिस्टेंस वेल्डिंग जो होती है इसमें भी करंट से उत्पन्न होता है। रेजिस्टेंस वेल्डिंग में आपको बता देता हूँ कि जब हम जो हमारा सोल्डरिंग आयरन होता है जिससे हम सोल्डरिंग करते हैं, इलेक्ट्रिक सोल्डरिंग आयरन, उसमें हम जब प्लग को अपने स्विच में लगा देते हैं और उसमें भी बीच में एक रेजिस्टेंस लगा होता है जिससे हमारा जो बिट होता है आगे आगे कॉपर का, वो बिट गर्म हो जाता है और सोल्डरिंग कार्य क्रिया कर लेती है। इंडक्शन वेल्डिंग भी एक होती है, एक इस तरीके से हमारी कॉयल होती है इंडक्शन कॉयल, इसमें जब हम करंट देते हैं तो ये कॉयल गर्म होती है, जिस जॉब पर हमें सोल्डरिंग या ब्रेजिंग करनी होती है उस जॉब को इस बीच में रख देते हैं, लेकिन ये जॉब जो है इस कॉयल से कॉन्टैक्ट नहीं करता है, तो ये हमारा जॉब गर्म हो जाता है और इसके बीच में हम जो हमारा फिलर मेटल होता है वो रख देते हैं तो गर्म होकर पिघल कर उसकी रूट गैप में भर जाता है। तो ये तीनों विधियाँ हमारी जो है करंट विधि वाली विधि है, तो इसलिए सभी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। ये सभी वाला ऑप्शन मैंने इसलिए बनाया है ताकि आप ऑप्शनल क्वेश्चन के साथ इसके डिटेल की जानकारी भी कर सकें, आर्क वेल्डिंग, रेजिस्टेंस वेल्डिंग और इंडक्शन वेल्डिंग। तो तीनों की तीनों के नाम याद कर लीजिए आप, तीनों भी आ सकते, एक भी आ सकता है। नाइन्थ क्वेश्चन, आर्क वेल्डिंग में हीट उत्पन्न करने का सूत्र क्या है, तो मैं इसको समझा देता हूँ। आर्क जो होती है वो किस तरीके से होती है, जैसी देखिए ये हमारा इलेक्ट्रोड है ऊपर और ये हमारा जॉब है, तो इसके बीच में आर्क बनती है, इधर से जो आर्क बनती है इससे हमारी चिंगारी उत्पन्न होती है, वो करंट उत्पन्न होता है। तो इसमें हमारा जो मेन फोकस रहता है वो वोल्टेज का और करंट का रहता है। हमारी जो वेल्डिंग होती है वो लो वोल्टेज और हाई करंट से होती है। वोल्टेज लो होना चाहिए और करंट अधिक होना चाहिए, तभी हमारा इलेक्ट्रोड जो है पिघलता है, क्योंकि इलेक्ट्रोड को पिघलने के लिए करंट की ज़रूरत पड़ती है। तो हमारा वोल्टेज कम हो जाता है, करंट बढ़ जाता है। तो इसका जो हीट का सूत्र होता है एच बराबर V into I into T होता है, voltage into current into time. तो हमारा V into I into T होता है, तो हमारा फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाए। ये याद कर लीजिए आप, हटके क्वेश्चन है ये। टेंथ क्वेश्चन जो है रेजिस्टेंस वेल्डिंग, अभी अभी मैंने बताया था कि जब आ, किसी इलेक्ट्रोड के बीच में रेजिस्टेंस उत्पन्न किया जाएगा तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो वो हीट होती है, और हीट होती है तो हमारा लोहा जो है या कोई अन्य धातु है गर्म होकर पिघलने लगती है। तो रेजिस्टेंस जो होता है वो हमारा आर से दर्शाया जाता है, तो आर जो होता है आर होता है आर, तो इसमें हम हीट जो उत्पन्न होगी वो होगी हमारी I square R into T, क्योंकि इसमें वोल्टेज नहीं आएगा, इसमें रेजिस्टेंस आएगा और करंट आएगा और टाइम आएगा, कितने टाइम तक उसमें दे रहे हैं। तो इसमें सेकंड आंसर राइट आंसर होगा एच बराबर I square into R into T, तो ये रेजिस्टेंस वेल्डिंग में रहता है। इलेवेंथ क्वेश्चन, सौ एम्पियर की वेल्डिंग करंट के लिए चश्मे का कांच किस सेट का होगा? जो हम वेल्डिंग में जो चश्मा यूज करते हैं वो काले रंग का चश्मा होता है, ताकि वो पराबैंगनी किरणें जो निकलती हैं वो हमारी आँख तक ना आ पाएँ और हमारी आंखों की रक्षा करती हैं। वो काले रंग का एक कलर्ड ग्लास चश्मा होता है। तो उसमें सेट आते हैं, एक तीन से सात सेट नंबर का आता है, आठ से नौ सेट नंबर का आता है, दस से ग्यारह सेट नंबर का आता है और बारह से चौदह का आता है। तो मैंने सारे सेट नंबर लिख दिए हैं, पर मैं जो आंसर बताऊंगा सौ एम्पियर के करंट के लिए वो आठ से नौ सेट नंबर का यूज होता है, तो इसका सेकंड आंसर हो जाएगा। अब तीन से सात सेट नंबर जो होता है वो चालीस एम्पियर के आसपास के लिए रहता है, और ये वाला जो रहता है ये दो सौ एम्पियर के लिए रहता है, और बारह से चौदह सेट नंबर वाला होता है वो तीन सौ एम्पियर की रहता है। सबसे काला चश्मा जो होगा वो बारह से चौदह सेट नंबर का होगा, और हल्का जो हल्का काला होगा वो तीन से सात सेट नंबर का होगा। तो ये अलग अलग जो व्यास के इलेक्ट्रोड होते हैं सबरे, तो उन अलग अलग व्यास के इलेक्ट्रोड के लिए अलग अलग करंट चाहिए पड़ता है। जैसे मान लीजिए तीन सौ एम्पियर का जो करंट है लगभग आठ से नौ एम एम व्यास के इलेक्ट्रोड के लिए जो करंट लगे। नेक्स्ट ट्वेल्थ क्वेश्चन करते हैं, जहाँ लाइट की सप्लाई ना हो वहाँ किसके द्वारा वेल्डिंग की जा सकती है। तो जहाँ ये क्वेश्चन तो आपको कई बार मैं बता चुका हूँ पिछले वीडियो में, तो आप हमारा पुराना वीडियो देखना चाहें तो हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर वीडियो देख सकते हैं और ज्ञान अर्जित कर सकते हैं। तो हम इसको बता देते हैं, जहाँ लाइट की सप्लाई नहीं होती है, जहाँ पर बिजली नहीं होती है, वहाँ पर हम किसका, तो मोटर जनरेटर दिया पहला, दूसरा इंजन जनरेटर दिया, ट्रांसफार्मर दिया, रेक्टिफायर दिया। तो इसमें से हमें वो ऑप्शन हटा देना है जो करंट से चलती है। तो हमारा मोटर करंट से चलती है, गलत हो जाएगा। ट्रांसफार्मर एसी करंट से चलता है, रेक्टिफायर भी करंट से चलता है। जो हमारा इंजन जनरेटर होता है ये डीजल से चलता है, तो हमारा सेकंड आंसर राइट आंसर हो जाएगा। वेल्डिंग किस करंट से की जाती है, तो ये क्वेश्चन भी कई बार मैं बता चुका हूँ। वेल्डिंग के लिए किस करंट का यूज करते हैं, एसी डीसी, तो इसमें हम दोनों करंट का यूज करते हैं, एसी का भी कर सकते हैं, डीसी का भी कर सकते हैं। लेकिन अच्छी वेल्डिंग जो होती है वो डीसी से होती है, क्योंकि ये फेरस के लिए भी हो सकती है, नॉन फेरस के लिए भी हो सकती है। एसी वेल्डिंग केवल फेरस में यूज होती है, तो इसका दोनों आंसर राइट आंसर हो जाएगा। फोर्टीन क्वेश्चन, वेल्डिंग में साधारण आर्क की लंबाई कितनी होती है। तो वेल्डिंग में मैं आर्क बता देता हूँ, अभी अभी मैंने बताया था कि इस तरीके से हमारा इलेक्ट्रोड तिरछा रहता है, तो ये वेल्डिंग, ये हमारा जॉब और इसकी नोक के बीच की जो ये दूरी रहती है इसे हम आर्क लेंथ कहते हैं। ये आर्क लेंथ होती है, ये आर्क लेंथ मीडियम रहना चाहिए, ना बहुत अधिक होना चाहिए ना बहुत कम होनी चाहिए। तो हमारा ये होना चाहिए इलेक्ट्रोड के व्यास के बराबर। तो इलेक्ट्रोड का व्यास जो तीन चार एम एम लगभग रहता है, तो हमारी नॉर्मल आर्क की लंबाई जो होती है तीन से चार एम एम होती है, तो इसका थर्ड आंसर राइट आंसर हो जाएगा नॉर्मल आर्क की लंबाई। अब लॉन्ग आर्क होती है तो उसकी लंबाई दस एम एम के आसपास होती है, आठ से दस, और शॉर्ट आर्क होती है उसकी लंबाई दो से तीन एम एम होती है। लॉन्ग आर्क और शॉर्ट आर्क से क्या प्रभाव पड़ता है मैं नेक्स्ट क्वेश्चन में बताने वाला हूँ। ये देखिए, इसमें आर्क लेंथ का सही सूत्र क्या है, अभी अभी मैंने बताया है कि जो इलेक्ट्रोड का जो व्यास रहता है ये डाया डी और ये जॉब की सतह के बीच की दूरी ए एल रहती है, तो हमारा डी बराबर एल होता है, अर्थात इलेक्ट्रोड के व्यास जो होता है वो व्यास डी हो गया, एल एल बराबर डी होगा, तो इसका थर्ड आंसर एल बराबर डी, यानी जो हमारे बीच की दूरी है वो डाया के व्यास के बराबर होगी आर्क। लॉन्ग आर्क से वोल्टेज क्या होगा, तो मैं ये बहुत अच्छे से आपको समझा देता हूँ। जैसे मान लीजिए इलेक्ट्रोड है हमारा, ये इलेक्ट्रोड, तो ये इलेक्ट्रोड और हमारे जॉब के बीच की दूरी ये रखना है हमें तीन एम एम है मान लीजिए, लेकिन हमने रख दी इसको सात एम एम, रखना तीन थी लेकिन रख दी सात, तो क्या दिक्कत होगी, इसमें करंट कम हो जाएगा, क्योंकि हमारी ये दूरी बढ़ गई तो करंट कम होगा, तो इलेक्ट्रोड हमारा धीरे धीरे पिघलेगा। इलेक्ट्रोड जब धीरे धीरे पिघलेगा तो अच्छे से नहीं पिघलेगा, तो जब करंट इसमें बढ़ जाएगा, करंट जब बढ़ जाएगा तो वोल्टेज कम हो जाएगा। तो हमारा वोल्टेज के बारे में पूछा है, ये जरूर ध्यान रखें, we into आई होता है, कोई भी सिंबल। तो जो हमारा वी आई में अभी अभी मैंने बताया था एच बराबर V into I into T, अभी अभी सूत्र लिखा था मैंने। तो जब इसमें आई की वैल्यू आई की वैल्यू कम होगी तो वी की वैल्यू बढ़ जाएगी, तो वोल्टेज बढ़ जाएगा। तो इसमें अभी पूछा गया वोल्टेज क्या होगा, तो वोल्टेज बढ़ेगा, लेकिन कभी अगर करंट पूछेगा तो करंट की मात्रा कम हो जाती है। तो दोनों क्वेश्चन याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रोड का साइज लिया जाता है, इलेक्ट्रोड का साइज किससे लिया जाता है, तो इलेक्ट्रोड का साइज लिया जाता है कोर वायर से। ये कोर वायर रहता है बीच में, इलेक्ट्रोड के बीच में एक तार सा रहता है, ऊपर ऊपर कोटिंग रहती है इसमें, तो इससे डाया हमें ऊपर से बड़ा सा दिखता है, लेकिन बीच में जो रहता है एक तार टाइप का रहता है, तार लोहे का, उसे हम कोर वायर कहते हैं। हम इसके ऊपर वाले व्यास से नहीं लिखते, तो इसका साइज कोर डाया से लेते हैं। जिसका मैं एक एग्जांपल देके आपको बताता हूँ। जिस प्रकार अगरबत्ती होती है, अगरबत्ती के ऊपर सुगंधित पदार्थ जो है लेपित रहता है, लेकिन उसमें एक बांस की छड़ रहती है, वो बीचों बीच रहती है, पतली रहती है। तो इलेक्ट्रोड का साइज कोर वायर से क्यों लिया जाता है, क्योंकि जब हमारा लोहा पिघलता है तो ऊपर का जो मटेरियल होता है वो तो हमारी वेल्डिंग को साफ करता है, लेकिन जो मेन जोड़ने का काम करता है वो कोर वायर करता है, बीच में लोहे की जो छड़ होती है, इसीलिए उसी से हम इसका साइज लेते हैं। अठारह, कोटिंग फैक्टर का सूत्र क्या होता है, तो हमारे इलेक्ट्रोड के दो डाया रहते हैं, एक डाया रहता है ऊपर वाला बड़ा वाला, और एक डाया रहता है कोर वायर वाला, नीचे वाला अंदर वाला। जैसे मैं इस तरीके से बना, ये कोर वायर है, मान लीजिए एक कोर वायर है ये, जिसमें मैंने कलर कर दिया रेड रंग का, ये कोर वायर है। और ये जो बड़ा वाला है ये फ्लस्क वाला रहता है, ये बड़ा रहता है, तो बड़े को मैं कैपिटल डी लिख देता हूँ, छोटे को स्मॉल डी लिख देता हूँ। तो इसका जो कोटिंग फैक्टर होता है वो कोटिंग फैक्टर का सूत्र आता है, तो इसका होता है कोटेड डाया बटे core dia. Second answer right answer होगा। बड़ा डाया ऊपर रहेगा, छोटा डाया नीचे रहेगा, क्योंकि बड़ा ऊपर बैठना चाहिए और छोटे को नीचे बैठना चाहिए। तो इस ट्रिक से आप याद कर सकते हो कोटिंग फैक्टर का सूत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, इलेक्ट्रोड ओवन का टेम्परेचर क्या होता है। तो इलेक्ट्रोड ओवन क्या होता है पहले हमें ये समझाना पड़ेगा। इस तरीके से एक भट्टी रहती है छोटी सी, जिसमें हम इलेक्ट्रोड को रखकर मॉइस्चर को ख़त्म करते हैं, क्योंकि मॉइस्चर नमी होती है और नमी वाला इलेक्ट्रोड आप यूज करोगे तो हमारी वेल्डिंग खराब होगी, अंदर से खोखली हो जाएगी। तो हमें मॉइस्चर हटाना पड़ेगा, और मॉइस्चर मतलब पानी होता है, और पानी जो होता है वो सौ डिग्री सेल्सियस पर उड़ जाता है। तो हमें जो ओवन का टेम्परेचर रखना चाहिए वो सौ डिग्री टेम्परेचर से अधिक रखना चाहिए। तो इसका जो आंसर होगा वो एक सौ पच्चीस डिग्री सी राइट आंसर हो जाएगा हमारे ओवन का टेम्परेचर, क्योंकि पानी सौ डिग्री सी से ऊपर पर उड़ जाता है और हमारा इलेक्ट्रोड सूख जाएगा, और सूखा इलेक्ट्रोड हम यूज करेंगे तो इससे क्या होगा, हमारी वेल्डिंग अच्छी होगी। नमी वाले इलेक्ट्रोड का उपयोग करने से, तो ये तो क्वेश्चन मैंने अभी अभी बता दिया कि नमी वाले इलेक्ट्रोड का उपयोग करने से क्या होगा। नमी वाले इलेक्ट्रोड करने से हमारी खोखली वेल्डिंग हो जाएगी, खोखली वेल्डिंग को हम पोरोसिटी कहते हैं। तो इसका right answer third answer right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे मोटी सीट में कौन सी वेल्डिंग की जाती है? तो सबसे मोटी सीट पर डबल जे ज्वाइंट उपयोग करते हैं। तो देख लीजिए डबल जे ज्वाइंट इसे फर्स्ट नंबर पे दिया है, ये बना के आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके से जैसे ये हमारा है इस तरीके से रहता है डबल, इस पर वेल्डिंग भर जाती है दोनों तरह, डबल जे ज्वाइंट कहते हैं। ये होता है तीस एम एम से अधिक मोटी प्लेटों के लिए। और जो हमारा सिंगल जे ज्वाइंट होता है जो दूसरे नंबर तीस पच्चीस से तीस एम एम के लिए रहता है हमारा।
और जो 20 से 25 के लिए डबल टी जॉइंट रहता है 20 से 25 के लिए, और 16 से 20 के लिए हमारा टी जॉइंट रहता है। तो यानी 16 से स्टार्ट होता है, 16 से 20 के लिए और 20 से 25 के लिए हमारा डबल टी, 25 से 30 के लिए हमारा ये हो जाएगा सिंगल जे और डबल जे हो जाएगा 30 से अधिक के लिए। तो ये चारों आप याद कर लीजिए। अगला वीडियो जब मैं बनाऊंगा एक दो दिन के अंदर में तो मैं और भी जॉइंट आपको बताऊंगा। तो इस तरीके से यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन मिलते रहेंगे और जो एग्जाम में आते हैं आप।